Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, लास्ट वीडियो हमने चैप्टर नंबर टेन स्टार्ट किया था, जिसमें हमने मेले और त्योहार के सभी क्वेश्चन कर लिए थे। आज हम करेंगे प्रमुख लोक देवता और संत, और उसके बाद हमारा एक छोटा सा टॉपिक और है हस्तकला, तो उससे संबंधित सभी प्रश्न आज हम कर लेंगे और ये चैप्टर भी complete हो जाएगा आपका और ये क्लास भी complete हो जाएगी। नेक्स्ट हम सेवन्थ क्लास को स्टार्ट करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखिए, Rajasthan के कौन से लोक देवता पंच पीरों में शामिल हैं? Rajasthan के कौन से लोक देवता पंच पीरों में शामिल हैं? तो वो हैं रामदेव जी, गोगा जी, पाबू जी, हड़बू जी और मेहा जी। तो इसकी ट्रिक जो है वो मैंने आप लोगों को बताई थी जब चैप्टर पढ़ाया था, राम को पहाड़ में, राम गो पहाड़ में, राम से रामदेव जी, गो से गोगा जी और पा का पहाड़ का जो पा है उससे है पाबू जी और हा से है हड़बू जी और मैं से है मेहा जी। ठीक है, तो जिंदगी में कभी भी ये क्वेश्चन का आंसर आप लोग गलत नहीं करोगे। अगला देखिए, गोगा नवमी कब मनाई जाती है? तो यहाँ नवमी वर्ड आ गया है, इसका मतलब नवमी में तो मनाई जाएगी। तो गोगा नवमी जो है वह भाद्रपद कृष्ण नवमी को मनाते हैं। गोगा मेड़ी कहाँ स्थित है? गोगा मेड़ी कहाँ स्थित है? तो यह हनुमानगढ़ जिले में स्थित है। तो देखिए, भाद्रपद कृष्ण नवमी को गोगा नवमी के रूप में हम मनाते हैं और इस दिन गोगा जी की पूजा करते हैं। और गोगा मेड़ी कहाँ है? हनुमानगढ़ जिले में है। तेजा जी मेले का आयोजन कहाँ किया जाता है? तेजा जी जिन्होंने गायों को बचाने के लिए अपने प्राणों की बाजी लगा दी थी, तो इनके मेले का आयोजन पर्वतसर नागौर में किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, ऊंटों के देवता के रूप में पूजनीय लोक देवता कौन से हैं? तो ऊंटों के देवता के रूप में पूजे जाते हैं पाबू जी। पाबू जी जो क्या थे? राठौड़ थे। तो पाबू जी को ऊंटों के देवता के रूप में पूजा जाता है। अगला देखिए थर्टी फोर क्वेश्चन, पाबू जी का मुख्य स्थान कौन सा है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जिसका आंसर जो है वह फिफ्टी परसेंट बच्चों को नहीं आता है। पाबू जी का मुख्य स्थान कौन सा है? तो वह है पाबू मंड। ठीक है, पाबू मंड उनका मुख्य स्थान है। मीराबाई का जन्म कहाँ हुआ था? मीराबाई का जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म मेड़ता में हुआ था। राठौर वंश के कुड़की गांव में इनका जन्म हुआ था।
मीराबाई का विवाह किस वंश में हुआ था? तो ये तो राठौर वंश की थी और इनका विवाह जो है वह हुआ था सिसोदिया वंश के महाराणा जो थे भोजराज, उनके साथ इनका विवाह हुआ था। और ये क्वेश्चन जो है वो आपका पूछा भी गया है REET के एग्जाम में। दादू दयाल ने कब अकबर से भेंट की थी? दादू दयाल ने कब अकबर से भेंट की थी? तो इन्होंने भेंट की थी फतेहपुर सीकरी में पंद्रह ईस्वी में। विश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक हैं। विश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक कौन हैं? तो इनके प्रवर्तक हैं जाम्भोजी। ठीक है, जाम्भोजी महाराज जो हैं वह विश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक थे। जाम्भोजी का जन्म कब और कहाँ हुआ? जाम्भोजी का जन्म कब हुआ और कहाँ हुआ? तो ये विश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक हैं और इनका जन्म 1508 की भाद्रपद कृष्ण अष्टमी को पीपासर नागौर में हुआ था। जसनाथ जी का जन्म कहाँ हुआ था? जसनाथ जी का जन्म कहाँ हुआ था? नागौर में जाम्भो जी का जन्म हुआ था और बीकानेर में जसनाथ जी का जन्म हुआ था। संत जसनाथ जी का जन्म कतरियासर बीकानेर में हुआ था। जसनाथ जी किस व्यक्ति से प्रभावित हुए थे? तो जसनाथ जी गोरखनाथ जी से प्रभावित हुए थे। Rajasthan के लोक संत जो स्वयं अशिक्षित रहते हुए भी लोगों में शिक्षा की अलग जगाई, देखिए खुद तो अशिक्षित थे लेकिन फिर भी इन्होंने शिक्षा की अलग जगाई, तो जाने जाते हैं श्रद्धानाथ जी। याद रखना है, Rajasthan के शेखावटी क्षेत्र में श्रद्धानाथ जी जाने जाते हैं जो खुद शिक्षित नहीं थे लेकिन इन्होंने जन जन में शिक्षा की अलग जगाई थी। श्रद्धानाथ जी का संबंध किस स्थान से था? श्रद्धानाथ जी का संबंध किस स्थान से था? तो इनका शेखावटी से संबंध था। श्रद्धानाथ जी ने देह त्याग कहाँ किया था? इन्होंने देह त्याग किया था सीकर जिले के लक्ष्मणगढ़ में, ठीक है। और यहीं पर एक आश्रम जो है उसका निर्माण करवाया था जहाँ पर सभी वर्गों के लोग जो है वह रहते थे। किस संत का आदर्श वाक्य है कि स्वच्छता में ही ईश्वर का निवास है? अब आपने देखा है, आपने हाल ही में एग्जाम दिया था कि ये जो वाक्य होते हैं यह भी आते हैं, किसी के कथन जो है एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो याद रखना है स्वच्छता में ही ईश्वर का निवास स्थान है, तो वो संत कौन है जिन्होंने ये आदर्श वाक्य कहे? वो हैं श्रद्धानाथ जी। काष्ठ कला का प्रमुख केंद्र कौन सा है? काष्ठ कला यानी लकड़ी की जो कला है, लकड़ी से जो भी चीजें बनाई जाती हैं, तो इस कला का प्रमुख केंद्र कौन सा है? वह है बस्सी चित्तौड़गढ़।
लकड़ी के बेवाड़, कावड़ और रंगाई छपाई के टप्पे कहाँ बनाए जाते हैं? लकड़ी के बेवाड़, कावड़ और रंगाई छपाई के टप्पे कहाँ बनाए जाते हैं? बस्सी चित्तौड़गढ़ में ही बनाए जाते हैं। लकड़ी के खिलौने और कठपुतली के लिए प्रसिद्ध स्थान कौन सा है? लकड़ी के खिलौने और कठपुतली के लिए जो स्थान है वह है उदयपुर। लकड़ी की मूर्तियाँ कहाँ बनाई जाती हैं? लकड़ी की मूर्तियों के लिए जो स्थान है वह कौन सा है? जेठाना डूंगरपुर। लकड़ी का फर्नीचर कहाँ का प्रसिद्ध है? तो लकड़ी का फर्नीचर जो है वह शेखावटी और बीकानेर का प्रसिद्ध है। तो देखिए काष्ठ कला से संबंधित जो है पाँच छह क्वेश्चन जो है वह बनते हैं। क्या क्या बनते हैं कि बस्सी चित्तौड़गढ़ जो है वह काष्ठ कला के लिए इसका प्रधान केंद्र है यहाँ पर। और ये जो लकड़ी के खिलौने हैं, कठपुतली जो है, ये कहाँ पर बनती हैं? उदयपुर जो है वह प्रसिद्ध है इसके लिए। जो जेठाना डूंगरपुर है वहाँ लकड़ी की मूर्तियाँ बनती हैं। शेखावटी और बीकानेर में यहाँ फर्नीचर बनता है। तो ये क्या वहाँ, ये जहाँ के भी प्रसिद्ध हैं वो चीज आप याद रखिएगा इन सभी के नाम। टेराकोटा के लिए प्रसिद्ध कौन सा स्थान है? टेराकोटा यानी कि जो मिट्टी से मूर्तियाँ बनाई जाती हैं, तो प्रसिद्ध स्थान है मौलेला नाथ द्वारा। नाथ द्वारा के पास में ही मौलेला गाँव है जो कि इस काम के लिए प्रसिद्ध है। टेराकोटा की वस्तुएँ निर्मित कहाँ की जाती हैं? यह अलवर और बाड़मेर में निर्मित की जाती हैं। ठीक है, मिट्टी से मूर्ति बनाना ही क्या है? टेराकोटा है। तो देखिए टेराकोटा जो है मिट्टी से मूर्तियाँ जो हैं, बहुत सारी सजावटी वस्तुएँ जो हैं वह बनाई जाती हैं और नाथ द्वारा के जो पास में मौलेला गाँव है इसके लिए प्रसिद्ध है। और यहीं पर अलवर और बाड़मेर में भी यहाँ टेराकोटा की वस्तुएँ बनाई जाती हैं। लाख के आभूषण कहाँ के प्रसिद्ध हैं? लाख के आभूषण प्रसिद्ध हैं जयपुर और जोधपुर के। किस स्थान की थेवा कला प्रसिद्ध है? ये क्वेश्चन जो है वो आपके एग्जाम में आया हुआ है। किस स्थान की थेवा कला प्रसिद्ध है? यहाँ हालाँकि ये REET में भी आया हुआ है, ये क्वेश्चन जो है 1st grade में 2nd grade में भी पूछा जा चुका है। तो वह है प्रतापगढ़। प्रतापगढ़ की थेवा कला प्रसिद्ध है। और ये थेवा कला क्या है, परिभाषा देखिए, कांच पर बारीकी सोने की जो नक्काशी होती है उसे कहते हैं थेवा कला। ब्लू पॉटरी किसे कहा जाता है? ब्लू पॉटरी किसे कहा जाता है? तो चीनी मिट्टी के सफेद बर्तन जो होते हैं इन पर ब्लू यानी नीले रंग के अंकन को कहते हैं ब्लू पॉटरी। मूल्यवान पत्थरों को तराशने का काम मुख्यतः कहाँ किया जाता है? तो यह किया जाता है जयपुर जिले में।
कपड़े पर छपाई के लिए प्रसिद्ध कौन-कौन से स्थान हैं? कपड़े पर छपाई के लिए प्रसिद्ध स्थान हैं बगरू, सांगानेर, अकोला, बाड़मेर, पाली और बस्सी, जहां पर कपड़े की छपाई होती है और ये स्थान प्रमुख हैं। तो ये चैप्टर होता है आपका complete, हमारी सिक्स क्लास भी होती है complete. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, नेक्स्ट क्लास के साथ। Thank you.